सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं, अपनी पढ़ाई को निरंतर ही आप लोग जारी रख पा रहे हैं। साथियों देखिएगा, अपन प्रारंभ करते हैं आज राजस्थान के अंदर राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल की अपन चर्चा करने वाले हैं। तो आइएगा प्रारंभ करते हैं, मुस्कुराइएगा क्योंकि आप शैक्षिक प्रबंधन पढ़ रहे हैं, स्कूल मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं और वो भी किसके साथ पढ़ रहे हैं, newari sir के साथ पढ़ रहे हैं। एक बार पुनः स्वागत आप सभी का आपके अपने इस परिवार में, नेवरी परिवार में, और स्वागत करने के लिए तैयार हमेशा की तरह आपका होस्ट, आपका दोस्त vijendra singh newari. तो आइएगा प्रारंभ करते हैं। जैसा कि आप जान रहे हैं, स्कूल मैनेजमेंट का निःशुल्क बैच चल रहा है और निःशुल्क बैच की ये क्लास नंबर 10 आप देख पा रहे हैं। इससे पहले अपन 9 बार चर्चाएं कर चुके हैं किसी न किसी मुद्दे को लेके, और आज अपनी चर्चा का मुख्य बिंदु रहेगा राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल। जी हां, अपन चर्चा करने वाले हैं राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल को लेकर के। तो सभी को नमस्कार, जितने भी साथी देख पा रहे हैं, हनुमानगढ़ की धरती से नमस्कार, मोहनगढ़ जैसलमेर, बिल्कुल बिल्कुल सभी का नमस्कार स्वीकार है। सोजित की धरा से नमस्कार, बिल्कुल चलते हैं और अपन आज के इस सेशन को प्रारंभ करते हैं। सेशन को शुरू करें उससे पहले आपसे निवेदन है कि एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी साथियों तक पहुंचा दीजिएगा, ताकि ये जो मुहिम अपन ने चलाई है बनकर रहेंगे व्याख्याता, ये कारगर हो और ये सभी तक पहुंच जाए। चलिएगा प्रारंभ करते हैं। देखिएगा, सबसे पहली बात आपको ध्यान क्या रखनी है, मैं आपको बता दूं, अपन लोग पढ़ने वाले क्या हैं। सबसे पहली बात तो यही है, अपन लोग राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल को पढ़ेंगे। अपन लोग क्या पढ़ने वाले हैं तो ध्यान दीजिएगा, अपन लोग राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल को पढ़ रहे हैं। राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल, इसके अपन लोग क्या करेंगे, इसके अपन लोग चर्चा कर रहे हैं। अपना बिंदु क्या रहेगा, राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक जो मंडल है, इस पाठ्य पुस्तक मंडल को अपन लोग पढ़ने वाले हैं। देखिएगा, छोटी छोटी बातें चलती रहेंगी, बड़ी काम की बातें चलेंगी, अपने को देख लेनी, अपने को समझ लेनी। एक बार के लिए मैं इसकी ब्राइटनेस सेट कर लेता हूं, सही है या हाँ बिल्कुल सही है। अब देखिएगा, आप सबसे पहले तो इसकी शॉर्ट फॉर्म जान लीजिएगा। प्रश्न बन सकता है कि इसका शॉर्ट रूप क्या है, तो मैं आपको बता दूं, इसका जो शॉर्ट रूप है वो है RSTB। क्या है, सीधा सा प्रश्न बनेगा तो आप कहेंगे RSTB। RSTB का मतलब क्या है, Rajasthan state text book board. ध्यान देना, टेक्स्ट बुक नहीं है, Rajasthan state text book board, ये है RSTB। चलो ठीक बात है सर।
अब बात करते हैं कि ये RSTB कब अस्तित्व में आता है, इससे मैं पहले की बात कर रहा हूं, तो जरा ध्यान दीजिएगा मेरी बात के ऊपर। यानी अपने राजस्थान सरकार के द्वारा क्या किया जाता है, इस मंडल की स्थापना से पहले एक और मंडल खोल दिया जाता है, या अपन कहें कि उस मंडल की स्थापना कर दी जाती है। देखिएगा, जब से राजस्थान के अंदर अपन यूं कहें कि जब से शिक्षा व्यवस्था प्रारंभ हुई तो किताबों की तो कहीं ना कहीं आवश्यकता रही है, और ये पाठ्य पुस्तक मंडल क्या कर रहा है, ये किताबों का ही काम कर रहा है। तो याद रखिएगा, राजस्थान सरकार ने 1956 में, कब की बात कर रहा हूं मैं, 1956 की बात कर रहा हूं, तो आप लिखिएगा राजस्थान सरकार ने, राजस्थान सरकार ने 1956 में, ध्यान देना मैं क्या कह रहा हूं, राजस्थान सरकार ने 1956 ईस्वी में पाठ्य पुस्तकों के लिए, ध्यान देना मेरी बात, राजस्थान सरकार ने 1956 ईस्वी में कक्षा 1 से 8 हेतु क्या किया, पाठ्य पुस्तकों के राष्ट्रीयकरण की नीति लागू की। 1 से 8 हेतु क्या किया, तो आप कहेंगे पाठ्य पुस्तकों के, पाठ्य पुस्तकों के राष्ट्रीयकरण की नीति लागू की, पाठ्य पुस्तकों के राष्ट्रीयकरण की, राष्ट्रीयकरण की नीति लागू की। कब की बात कर रहे हैं अपन, 1956 की बात कर रहे हैं। 1956 में याद रखिएगा कि राज्य सरकार ने क्या किया, 1956 में राज्य सरकार ने पाठ्य पुस्तकों के राष्ट्रीयकरण की नीति लागू की। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहीं से प्रश्न बनेगा। अब आप कह रहे हैं कि यह राष्ट्रीयकरण की नीति क्यों लागू की गई? भाई लागू तो की, लेकिन मुद्दा बना कि ये क्यों लागू की। नंबर एक बात याद रखिएगा, बच्चों को बड़ी ही इंटरेस्टेड किताबें मिले। भाई जब तक कोई भी किताब है, कोई भी क्लास है, आप इस क्लास को क्यों देख रहे हैं इतने लोग, आप इस मुहिम को क्यों अप्रिशिएट कर रहे हैं, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं ये रुचिकर लगती है। तो शिक्षण को रुचिकर बनाने के साथ साथ है कि शिक्षण सामग्री को भी रुचिकर बनाना। तो पहला उद्देश्य तो यही था कि बालकों को, बालकों को सुरुचिपूर्ण, याद रखिएगा, बालकों को सुरुचिपूर्ण, आकर्षक व गुणवत्तायुक्त पाठ्य पुस्तकों की उपलब्धता, पाठ्य पुस्तकों की उपलब्धता। भाई बालक जो है उनको गुणात्मक पाठ्य पुस्तक मिले, साथ के अंदर आकर्षक मिले और सुरुचिपूर्ण यानी पढ़ने में बड़ा आनंद आने वाली सी किताबें मिले। इसके बाद में, इसके बाद में अगला था कि पाठ्य पुस्तकें, पाठ्य पुस्तकें नो लॉस नो प्रॉफिट पर उपलब्ध करवाई जाए। मजे की बात कि संपूर्ण राज्य जो है उसके अंदर पढ़ाई में एकरूपता है, अध्ययन अध्यापन में एकरूपता है कि भाई राजस्थान के सभी जिलों के अंदर सभी जगह जहां जहां स्कूली शिक्षा चल रही है वहां वहां सभी जगह एक ही पाठ्यक्रम चले। अगला जो टारगेट इसका था वो था कि राजस्थान में, राजस्थान के बजाय आप लिख लो संपूर्ण राजस्थान में, संपूर्ण राज्य में, राज्य में अध्ययन व अध्यापन में, अध्ययन व अध्यापन में एक रूपता स्थापित करना, एक रूपता स्थापित करना। ये क्या रहा, यानी अपन बात कर रहे हैं कि पाठ्य पुस्तकों के राष्ट्रीयकरण की नीति लागू की गई। अब क्यों लागू की गई भाई साहब? नंबर एक, बालकों को सुरुचिपूर्ण, आकर्षक और गुणवत्तायुक्त पाठ्य पुस्तकों की उपलब्धता सुनिश्चित की जाए, पाठ्य पुस्तकें नो लॉस नो प्रॉफिट पर उपलब्ध करवाई जाए। संपूर्ण राज्य में ध्यान देना, अध्ययन और अध्यापन में क्या हो, एक रूपता हो, और जो पाठ्य पुस्तक के लेखक हैं उनको न्याय मिल सके, इसके लिए यह नीति लागू की जाती है। तो नेक्स्ट लिखिएगा, पाठ्य पुस्तकों, पाठ्य पुस्तकों के लेखकों को, के लेखकों को, लेखकों को न्याय मिले। अब भाई साहब क्या किया गया, ये काम तो किया गया, अब इन कामों की पूर्ति कैसे होगी, ध्यान देना भाई। यहां पर राष्ट्रीयकरण की नीति लागू कर दी, नीति लागू क्योंकि अपन ने ये भी बात कर ली, इन सब की पूर्ति करने के लिए क्या किया जाता है, एक मंडल बनाया जाता है। मंडल बोले तो पुस्तकों का मंडल, लेकिन यह राष्ट्रीयकरण की नीति लागू करने के दौरान बनाया गया, तो याद रखिएगा राष्ट्रीयकरण पाठ्य पुस्तक मंडल की स्थापना। तो आप लिखिएगा इन सब हेतु, लिखिएगा इन सब के लिए, इन सब के लिए राष्ट्रीयकरण पाठ्य पुस्तक मंडल की स्थापना की जाती। पाठ्य पुस्तक मंडल की क्या कर दी जाती है, तो आपका उत्तर आएगा स्थापना कर दी जाती है। आप कहेंगे किस काम के लिए, अभी अपन ने बात की कि पाठ्य पुस्तकों के राष्ट्रीयकरण की नीति अपनाएगी, और इस नीति को पूरा करने के लिए जो जो मैंने बातें कही हैं, राष्ट्रीयकरण पाठ्य पुस्तक मंडल की स्थापना कर दी जाती है और ये काम करना प्रारंभ कर देता है शिक्षा विभाग के अंतर्गत। शिक्षा विभाग के अधीन ये काम करना प्रारंभ कर देता है, अधीन ये कार्य प्रारंभ कर देता है। याद रखिएगा मेरी बात में क्या कह रहा हूं, शिक्षा विभाग के अधीन कार्य प्रारंभ कर देता है और कहानी सारी यहीं से शुरू होती है, प्रारंभ कर देता है। अब जब अधीन काम प्रारंभ कर रहा है, इसने छप्पन के अंदर इसकी स्थापना की गई, क्योंकि छप्पन में ही क्या किया गया, पाठ्य पुस्तकों के लिए राष्ट्रीयकरण की नीति लाई गई। अब प्रश्न बनेगा कि ये मंडल जो है ये पहली पहली बार किताबें कब प्रकाशित करता है। बहुत बहुत नमस्कार, जहां कहीं से भी आप देख पा रहे हैं, आप सभी को ढेर सारा प्यार और नमस्कार। एक बार सेशन को लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी साथियों तक पहुंचा दीजिएगा। बस छोटी सी एक आपसे रिक्वेस्ट है। आगे देखिएगा, आप कहेंगे यह पाठ्य पुस्तक मंडल उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार क्या करता है, प्रकाशन करता है। तो लिखिएगा राष्ट्रीयकरण, राष्ट्रीयकरण पाठ्य पुस्तक मंडल प्रथम प्रकाशन इसके द्वारा कब किया जाता है? छप्पन में तो स्थापित किया जाता है इसे, तो प्रथम प्रथम जो प्रकाशन है ये इसके द्वारा किया जाता है उन्नीस सौ सत्तावन में। कब किया जाता है? उन्नीस सौ सत्तावन में। अब ये मंडल किस प्रकार से काम कर रहा है, इस मंडल के कार्यों का आकलन करने के लिए ठीक दस वर्ष बाद में, यानी दस साल तक ये काम करता रहा, करता रहा, करता रहा। तो याद रखिएगा, अब आगे जो मैं, मैं बात बोल रहा हूं, इस मंडल की, इस मंडल की कार्य प्रणाली की समीक्षा हेतु, इस मंडल की कार्य प्रणाली की समीक्षा, गलत लिख दिया है मैंने, अब सुधार लेना। समीक्षा हेतु एक समिति बनाई जाती है। समीक्षा हेतु क्या बनाई जाती है? तो आप कहेंगे समिति बनाई जाती है। और ये जो समिति बनाई जाती है, याद रखिएगा, ये समिति किसकी अध्यक्षता में बनाई जाती है? तो यहां याद रख लेना, श्यामलाल की अध्यक्षता में बनाई जाती है। किसकी अध्यक्षता में? श्यामलाल की अध्यक्षता में। तो आप कहेंगे यहां पर श्री श्यामलाल समिति, श्री श्यामलाल समिति का क्या किया जाता है? अपना उत्तर आएगा श्री श्यामलाल समिति का गठन किया जाता है। आप कहेंगे श्यामलाल कौन थे? भाई साहब ये एक आईएएस अधिकारी थे। अब इस समिति का गठन कब किया गया? तो आप कहेंगे सर उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर, बोले तो उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर इस समिति का गठन किया गया। समिति ने जब इसके कार्यों को देखा, इसकी कार्य प्रणाली को देखा, तो समिति के एक बात समझ में आई, और वो बात समझ में क्या आई सुनिएगा। हाँ जी बिल्कुल, जहां कहीं से भी आप देख पा रहे हैं। हम्म, राकेश जी क्या करें, एक मिनट जी, ये राकेश सेरा जी कह रहे हैं, मैं इनको ब्लॉक कर देता हूं अगर आपकी इच्छा हो जाए तो, है ना। लो जी राकेश जी, मैंने ब्लॉक कर दिया है क्योंकि पूर्णतः आपका ध्यान पढ़ाई में नहीं है, है ना।
बिल्कुल ये रीट मेंस के अंदर भी चीजें काम में आनी है और अपने सामान्य रूप से भी काम में आनी है, ठीक है ना। हाँ जी, चलें आगे चलते हैं। अब देखिएगा नेक्स्ट बात आती है, मैंने कहा श्यामलाल समिति का गठन कर दिया। अब ये समिति क्या करती है, इस मंडल की कार्य प्रणाली को सही नहीं मानती है। तो लिखिएगा, इस समिति द्वारा मंडल की कार्य प्रणाली को सही नहीं माना गया और इस मंडल को स्वायत्तता प्रदान करने की अनुशंसा की गई। इस मंडल को स्वायत्तता, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर मैं क्या कह रहा हूं, इस मंडल को स्वायत्तता प्रदान करने की अनुशंसा की गई। और भाई साहब ये स्वायत्तता प्रदान करने की अनुशंसा की गई, यहीं से कहानियां फिर मोड़ ले लेंगे, कैसे लेंगे आएगा मैं बताता हूं। यानी जैसे ही उन्नीस सौ सत्तावन में इसने प्रकाशन कर दिया, छप्पन के अंदर ये मंडल बन गया था, सत्तावन के अंदर इनसे प्रकाशन किया, सत्तावन से लेकर सड़सठ तक ये प्रकाशन करता रहा, सड़सठ के अंदर इसके लिए समिति बना दी, बोले इसकी कार्य प्रणाली को जांचो, समिति श्यामलाल समिति का गठन कर दिया गया, आईएएस अधिकारी थे। अब जब इस समिति ने रिपोर्ट दी और कहा कि भैया ये जो काम कर रहा है जिस तरीके से वो भी सही नहीं है, और अगली बात इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, इसको स्वायत्त संस्था बना देना चाहिए। अब ये इसने तो उन्नीस सौ सड़सठ में समिति की इसने अपनी बातें कह दी, इस समिति की अनुशंसा पर, अब लिखिएगा, इस समिति की अनुशंसा पर, इस समिति की अनुशंसा पर सोसाइटी एक्ट, सोसाइटी पंजीकरण एक्ट उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत, ध्यान देना मैंने क्या लिखा है, मैंने लिखा है कि समिति की अनुशंसा के आधार पर सोसाइटी पंजीकरण एक्ट उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत, इसके तहत याद रखना उन्नीस दिसंबर उन्नीस दिसंबर सॉरी उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को, उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को राजस्थान राज्य, ध्यान देना अब आ रही बात, राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल, राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल का क्या कर दिया जाता है? पंजीकरण करवा दिया जाता है। तो याद रखना, राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल का पंजीकरण कब होता है? उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को होता है। राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल का पंजीकरण करवा दिया जाता है। कौन से एक्ट के तहत बात कर रहे हैं अपन? अपन बात कर रहे हैं सोसाइटी पंजीकरण एक्ट उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत पंजीकरण करवाया जाता है। अब फिर प्रश्न बनेगा, पंजीकरण करवाया जाता है कैसी संस्था के रूप में? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात है, पंजीकरण करवा दिया लेकिन कैसी संस्था के रूप में? स्वायत्त शासी संस्था के रूप में। कौन सी संस्था के रूप में? तो आपका उत्तर आ जाएगा स्वायत्त शासी संस्था के रूप में इसका पंजीकरण करवा दिया जाता है। कब की बात चल रही है? उन्नीस सौ तिहत्तर की बात चल रही है, लेकिन गौर करना मेरी बात, उन्नीस सौ तिहत्तर में बातें हैं कब की? ये तो सर लास्ट दिसंबर की हैं, उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर की बातें हैं। और ये जो बोर्ड है RSTB, बात प्रश्न पूछ लिया जाए सीधा कि RSTB ये कैसी संस्था है? Rajasthan state text book board. तो आप कहेंगे सर ये स्वायत्त शासी संस्था है और जो अपना शिक्षा निदेशालय है उसके अधीन काम कर रही है, उसमें भी कौन सा प्रारंभिक जो शिक्षा निदेशालय है इसका संबंध किससे जोड़ा जाता है? RSTB से जोड़ा जाता है। तो याद रखिएगा स्वायत्त शासी संस्था के रूप में RSTB कार्य करती है। अब ये तो अभी पंजीकरण करवाए, प्रश्न बनेगा औपचारिक रूप से कार्य प्रारंभ, औपचारिक औपचारिक रूप से कार्य प्रारंभ कब किया जाता है? औपचारिक रूप से RSTB द्वारा कार्य प्रारंभ कब किया जाता है? अब 30 दिसंबर के बाद में क्या जाना है? सर क्या बात कर रहे हो, दिसंबर तो हो गया पूरा, अब नई साल से काम करना है। और 1 जनवरी याद रखिएगा, कितनी जनवरी? तो यहां पे आपको मैं बता दूं 1 जनवरी 1974, 1 जनवरी 1974। तो याद रखिएगा सीधी सी बात कि औपचारिक रूप से RSTB द्वारा कार्य प्रारंभ कब कर दिया जाता है? तो आप कहेंगे औपचारिक रूप से कार्य प्रारंभ 1 जनवरी 1974 को कर दिया जाता है। तो RSTB कैसी संस्था है? आप कहेंगे स्वायत्त शासी संस्था है। और आप कह सकते हैं ये निदेशालय जो अपना है, निदेशालय जो प्रारंभिक शिक्षा है इसके अधीन काम कर रहा है। निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा से संबंध, ऐसे लिख लो, निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा से जुड़ा हुआ है। कौन है? RSTB। बोलने का मतलब आपका उत्तर आएगा Rajasthan state text book board. ठीक है, हाँ जी, बहुत बढ़िया बात है। नमस्कार भाई, नमस्कार, जहां कहीं से भी आप देख रहे हैं नमस्कार आपका स्वीकार है, लेकिन अभी तक आपने शेयर नहीं किया है, शेयर कर दो और लाइक की संख्या भी कम है, लाइक कर दो, सभी साथियों तक पहुंचा दीजिएगा, है ना। मोबाइल नेटवर्क की वजह से लेट हो गए अव्वा की धरा से। अरे वाह, मेरे पड़ोसी भी हैं, बिल्कुल अव्वा की धरा से, अव्वा वालों को नमस्कार। अव्वा, चेलावास, गादाना, इधर छोटे मोटे कई से गांव, सभी का नमस्कार स्वीकार है। चलते हैं आगे वाले प्रश्न की ओर चलते हैं। क्या आता है आगे प्रश्न देखिएगा। अब प्रश्न बनेगा कि RSTB, क्या ध्यान देना मैं क्या कर रहा हूं, मैं यहां पे बात कर रहा हूं कि RSTB कहने का मतलब सीधी सीधी बात बनी, और राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल, और राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक जो मंडल है इसने कार्य प्रारंभ कब से किया? तो आप कहेंगे 1 जनवरी 1974 से किया। इसका मुख्यालय कहां पे है सर? इसका मुख्यालय सर झालाना डूंगरी में है। और ये झालाना डूंगरी कहां पे आती है सर? जयपुर में आती है। बात करें इसका अध्यक्ष कौन होता है, ध्यान देना मेरी बात के ऊपर, इसका अध्यक्ष होता है शिक्षा मंत्री। कौन होता है? शिक्षा मंत्री। सीधा सीधा प्रश्न बने कि इसके प्रथम प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो याद रखिएगा इसके प्रथम जो अध्यक्ष थे वो थे श्रीमान खेत सिंह। श्रीमान खेत सिंह ये इसके प्रथम अध्यक्ष थे। और आपसे ये पूछ लिया जाए इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर, आपसे वर्तमान अध्यक्ष अगर पूछ लिया जाता है कि इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो आपका उत्तर आएगा वर्तमान अध्यक्ष जो भी शिक्षा मंत्री रहेगा वो आप कर सकते हैं। जैसे हाल फिलहाल शिक्षा मंत्री की अगर मैं बात करता हूं, आज की डेट में शिक्षा मंत्री, आप कभी ये वीडियो देखें हो सकता है बदल जाए, आज शिक्षा मंत्री कौन है अपने, कौन है भाई साहब शिक्षा मंत्री बताइएगा, बीडी कल्ला। कौन है? तो वर्तमान के अंदर जो अध्यक्ष इसके हैं वो कौन है, तो आपका उत्तर आएगा बीडी कल्ला इसके वर्तमान के अंदर अध्यक्ष हैं। यानी मैं 2022 की बात कर रहा हूं और 22 में भी कब की बात कर रहा हूं, आज की दिनांक की बात कर रहा हूं। सर आज कितनी दिनांक होगी, शायद आज कितनी होगी, 23 होगी क्या, चलो कोई नहीं, देखिएगा। तो ये बीडी कल्ला है। इसके बाद में बात आती है कि पाठ्य पुस्तक मंडल की नियमावली जो है ये कब से प्रभावी है, ध्यान देना यहां पे मैं बात करता हूं, तो लिखिएगा पाठ्य पुस्तक पाठ्य पुस्तक मंडल की नियमावली, पहली बात तो पाठ्य पुस्तक जो मंडल है इसकी नियमावली बनाई किसके द्वारा जाती है? तो आप कहेंगे ये शासी परिषद द्वारा तैयार होती है। किसके द्वारा तैयार होती है? शासी परिषद द्वारा ये तैयार की जाती है। और ये प्रभावी कब से है? ध्यान दीजिएगा, ये एक अगस्त, ध्यान देना प्रश्न बनेगा कितने अगस्त से? एक अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे से प्रभावी। अगली बात फिर बन सकती है कि RSTB ये किस मॉडल पर काम कर रहा है, तो आप लिखना यह गुजरात राज्य की तर्ज पर काम कर रहा है, गुजरात राज्य के मॉडल की तर्ज पर काम कर रहा है, मॉडल के तर्ज पर कार्य कर रहा है। सीधा सा प्रश्न बनेगा कि ये कौन से राज्य के मॉडल पर तर्ज पर कार्य कर रहा है, तो आपका उत्तर बनेगा भाई साहब ये गुजरात जो मॉडल अपना है उसके ऊपर ये कार्य कर रहा है। तो ये बात आ गई राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल की। और बात नहीं, फिर आगे चलते हैं राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल को लेकर के। हाँ जी, क्या बताएं, पूरनमल जी कह रहे हैं बताओ ना newari sir जी, डेट बढ़ने का चांस है क्या? मैं फिर कहता हूं, आज के बाद मेरी क्लास में आपको बुरा लगेगा, लगे हजार बार लगे, आज के बाद मेरी क्लास में स्पेशल मैं कह रहा हूं, ये प्रश्न कभी मत कर लेना कि डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। पिछली बार जिन लोगों से पूछिएगा जिन्होंने डेट बढ़ने के चक्कर में अपना कैरियर बर्बाद कर लिया है, अपनी जिंदगी को आज कोस रहे हैं, उस समय वो उसी चक्कर में पड़े रहे थे, डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, लोग टंकी पे बैठ गए हैं, वो टंकी गैंगों ने दुनिया को बर्बाद करके रख दिया था। आपको सलाह दे रहा हूं, डेट बढ़ती है तो आप रैंक के लिए पढ़िएगा और डेट नहीं बढ़ती है तो आप सिलेक्शन के लिए पढ़िएगा। आपको बुरा लग रहा है, बिल्कुल लगे, क्योंकि एक टीचर वही होता है जो आपको कड़वी बात बता दे, जो सच्ची बात बता दे। तो आज के बाद कभी भी, फिर कहता हूं मैं, कभी भी ये कमेंट ही मत कर लेना, है ना, कभी कमेंट मत कर लेना कि सर डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। डेट का काम सरकारों का है, सिस्टम का है, एजेंसियों का, वो बढ़ा देंगी। अपना काम तो सिलेक्शन के लिए पढ़ने का है। और बाई चांस अगर कोई चांस नहीं है डेट बढ़ने का, बाई चांस अगर बढ़ भी जाती तो रैंक लाके दिखाइए ना आप। आपको टाइम और मिला, आपको बीस दिन, पच्चीस दिन, तीस दिन मिलेंगे, तो उसके अंदर आप रैंक के लिए पढ़िएगा, कहां दिक्कत वाली बात है। ठीक है, चलते हैं आगे, चले चलते हैं। अगली बात आती है कि भाई साहब, अब बात आती है कि R S, R S T B के उद्देश्य क्या हैं। भाई अपन ने RSTB की बात कर ली, अब RSTB का मेन जो उद्देश्य है भाई, किस उद्देश्य से काम कर रहा है, आखिर इसका पर्पज क्या है, RSTB का पर्पज क्या है। नंबर एक पे इसका पर्पज क्या है, सुनिएगा मैं आपको बताता हूं। यानी पाठ्य पुस्तकों का, किसका, तो आपका उत्तर आएगा पाठ्य पुस्तकों का मुद्रण एवं वितरण करना। पाठ्य पुस्तकों का मुद्रण एवं वितरण करना। ध्यान देना, मैं एक काम पूछता हूं आपसे, पाठ्य पुस्तकों का मुद्रण एवं एवं वितरण करना। लेकिन मैं फिर बात कह रहा हूं, कौन सी कक्षा के लिए, ध्यान देना यहां पे 27 सितंबर 2010 से पहले, ध्यान देना मैं क्या कह रहा हूं, नोट लगा के लिख लेना, 27 सितंबर 2010 से पहले, 27 सितंबर 2010 से पहले कक्षा 1 से 8 के लिए, कक्षा 1 से 8 हेतु, लेकिन प्रश्न बनेगा 8 हेतु कार्य करता था ये बोर्ड, कार्य करता था, लेकिन इसके बाद, लेकिन इसके बाद ये जो काम कर रहा है ये कक्षा 1 से 12 के लिए कर रहा है। इसके बाद कक्षा 1 से 12 हेतु, कक्षा 1 से 12 हेतु कार्य कर रहा है, 12 हेतु कार्य कर रहा है, हेतु, हेतु कार्य कर रहा है। फिर प्रश्न बनेगा कि ये मुद्रण का काम करता है, ये वितरण का काम करता है, क्या ये पाठ्यक्रम निर्धारण का काम करता है क्या? नहीं, इसका काम है किताबों की प्रिंटिंग करना और किताबों को बेचना और वितरण करना। ध्यान देना मेरी बात, मैंने कहा ये पाठ्य पुस्तकों के मुद्रण का काम कर रहा है, पाठ्य पुस्तकों के वितरण का काम कर रहा है, क्या ये पाठ्यक्रम निर्धारण का काम करता है क्या? मैंने यहां पर लिखा क्या ये पाठ्यक्रम निर्धारण का काम करता है क्या? आपका उत्तर आएगा नहीं सर, ये पाठ्यक्रम निर्धारण का काम नहीं करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात है। तो सर कौन करता है पाठ्यक्रम निर्धारण का काम? RSCERT करती है, जो पहले 1 से 8 तक का ही करती थी, लेकिन हाल फिलहाल वो 9 से 12 तक का भी करती है। और साथ में उसके जो काम कर रहा है वो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो अजमेर है वो काम कर रहा है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर वो पहले 9 से 12 के लिए पाठ्यक्रम निर्धारण का काम करता था और RSCERT ये 1 से 8 का करती थी, लेकिन हाल फिलहाल RSCERT ये कक्षा 1 से 12 के लिए काम कर रही है। जो अपना अजमेर बोर्ड है वो तो उसे सहयोग कर रहा है। चलते हैं आगे, बहुत बढ़िया। तो ये काम कर रहा है पाठ्यक्रम निर्धारण का, आप कहेंगे नहीं सर ये काम नहीं कर रहा है। अब सुनना, फिर प्रश्न बनेगा वितरण की। तो भाई साहब सुनना, वितरण की जब बात बनती है तो क्या ये वितरण करता है? हाँ, ये निःशुल्क वितरण करता है। ये क्या करता है? तो आप कहेंगे निःशुल्क वितरण करता है। कहां पर, कौन से विद्यालयों के लिए निःशुल्क वितरण है? राजकीय विद्यालयों के लिए, राजकीय विद्यालयों हेतु। जबकि बात कर रहे हैं ये सशुल्क जो वितरण है, सशुल्क वितरण है ये करता है निजी प्लस में अन्य विद्यालयों के लिए, आप कह सकते हैं प्राइवेट विद्यालयों के लिए। निजी शब्द मुझे लग रहा है थोड़ा गलत गलत लिख दिया मैंने, निजी, निजी विद्यालयों के लिए, निजी विद्यालयों व अन्य के लिए ये करता है सशुल्क। ध्यान देना मेरी बात पर, मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि वितरण निःशुल्क ये राजकीय विद्यालयों के लिए और सशुल्क निजी विद्यालयों और अन्य के लिए। अब प्रश्न बन सकता है, क्या बन सकता है? RSTB किताबें छापता है किसके लिए? क्या केवल सरकारी विद्यालयों के लिए छापता है? नहीं, सरकारी प्राइवेट सबके लिए छापता है, लेकिन सरकारी विद्यालयों में जो वितरण होगा वो कैसा होगा? तो आपका उत्तर आएगा निःशुल्क होगा, और बाकी जो है उनके लिए सशुल्क होगा। फिर आप कहेंगे सशुल्क होगा तो इसमें केवल बिक्री के लिए पंजीकृत विक्रेता होते हैं। तो याद रखना, बिक्री हेतु पंजीकृत विक्रेता होते हैं, बिक्री हेतु पंजीकृत विक्रेता, पंजीकृत विक्रेता यानी रजिस्टर्ड विक्रेता होंगे। ऐसा नहीं है कि हर कोई ये किताबें बेच लेगा। फिर प्रश्न बनेगा कि अब ये वितरण केंद्र कितने हैं, ध्यान देना, प्रश्न बना कि वितरण केंद्र कितने हैं, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर। पहले वितरण केंद्र कितने थे? चौंतीस थे, अब एक वितरण केंद्र और बन गया है, यानी आप यूँ कहें जयपुर में वितरण केंद्र कितने हैं, तो आपका उत्तर आएगा जयपुर में तीन हो गए, दो तो है ही है ग्रामीण शहरी, एक और हो गया है, और वो कौन सा डिपो यानी केंद्रीय डिपो है, ये कौन सा है? तो आपका उत्तर आ जाएगा केंद्रीय डिपो। और ये जो आपके दो हैं ये कैसे हैं सर? ये ग्रामीण और शहरी हैं, एक जयपुर ग्रामीण है और एक जयपुर शहरी है। कुल मिला के आप कहेंगे वितरण केंद्र अब कितने काम कर रहे हैं? पहले चौंतीस थे, अब वितरण केंद्र पैंतीस काम कर रहे हैं। अब वितरण केंद्र कितने काम कर रहे हैं? पैंतीस। तो याद कीजिएगा, फिर रिपीट करवाता हूं। RSTB का उद्देश्य क्या है? पाठ्य पुस्तकों का मुद्रण करना, वितरण करना। बोले तो प्रिंटिंग का काम करना और बेचना, फिर वितरण करना। वितरण के लिए वितरण केंद्र चाहिएंगे। वितरण केंद्र राजस्थान में कितने हैं? तो आपका उत्तर बनेगा पैंतीस हैं, चौंतीस प्लस में एक। अकेले जयपुर में कितने? तीन। अगर जयपुर में दो मानोगे तो चौंतीस ही है। तीसरा कौन सा है सर? केंद्रीय डिपो। एक जयपुर का ग्रामीण है, एक जयपुर का शहरी है। संभाग स्तर पे नौ काम कर रहे हैं, बाकी अन्य जिलों में काम कर रहे हैं। इस प्रकार से कुल मिला के आपको सीधा याद रख लेना है कि यहां कितने हैं टोटल, यहां चौंतीस प्लस में एक पैंतीस हैं। कितने हैं? पैंतीस हैं। गुरुजी आपकी टेस्ट सीरीज में आना है, कैसे आऊं? देखिएगा टेस्ट सीरीज वाले विद्यार्थियों के लिए मैं बता दूं, जो विद्यार्थी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, जो विद्यार्थी क्या ज्वाइन करना चाहते हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, वो एक काम करें, पहली बात तो अपने प्ले स्टोर पे जाएं और एक एप्लीकेशन है तैयारी कर लो। कौन सी? तैयारी कर लो के नाम से एप्लीकेशन है, इसे आप इंस्टॉल कीजिएगा और जैसे ही तैयारी कर लो इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद में यहां से आप तीन सौ इक्यावन रुपए का नगद भुगतान करके <laughs> बोले तो वहां आप भुगतान करके टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे ही आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेते हैं, ज्वाइन करने के बाद में आपको क्या कर देना है, आपको ये जो नंबर आपके स्क्रीन पे चल रहे हैं चौरासी चार सौ बीस दो सौ उनचास, यहां पर एक मैसेज सेंड कर देना है, टेस्ट और यस। उसके बाद व्हाट्सएप मैसेज सेंड करना, मैं आपको ग्रुप में जोड़ दूंगा। आगे बात समझ में, टेस्ट सीरीज कैसी है तो मैं आपको बता दूं, ये टेस्ट सीरीज अपनी स्पेशल है, पूरे राजस्थान में टॉप पे चल रही है, टॉपिक वाइज है। प्रत्येक टेस्ट में पिचहत्तर प्रश्न होते हैं, प्रत्येक टेस्ट में कितने प्रश्न होते हैं, पिचहत्तर, और सभी विषयों के होते हैं। ऐसा नहीं है कि हिस्ट्री के पिचहत्तर होंगे, सभी विषयों के आनुपातिक रूप से प्रश्न इसमें होते हैं। चलें आगे अपन, सर राशि जोरदार रखिए, बिल्कुल राशि तो जोरदार रखनी पड़ेगी ना। चलते हैं, हाँ अब देखिएगा आगे अपन बात करते हैं तो बात आती है पाठ्य पुस्तक मंडल के कार्य क्या है। तो लिखिएगा नेक्स्ट, पाठ्य पुस्तक मंडल के कार्य, यानी राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल जो है इसके कार्य क्या क्या हैं। भाई साहब ये क्या क्या काम कर रहा है, तो नंबर एक बात तो आप कह सकते हैं पाठ्य पुस्तकों का, पाठ्य पुस्तकों का प्रकाशन, विक्रय व वितरण, यानी पाठ्य पुस्तकों का प्रकाशन कर रहा है, विक्रय कर रहा है और वितरण कर रहा है। अगली बात, पाठ्य पुस्तकों के निर्माण के लिए ये क्या करता है, अनुसंधान को प्रोत्साहन देता है। तो नेक्स्ट लिखना, पाठ्य पुस्तकों के निर्माण, मूल्यांकन आदि हेतु अनुसंधान को प्रोत्साहन। अब ध्यान दे लेना मेरी बात पर, अनुसंधान को प्रोत्साहन, ये अनुसंधान को प्रोत्साहन देता है, प्रोत्साहन देता है, ना कि ये अनुसंधान करता है। प्रोत्साहन, देखो क्या हो रही है, कई बार तो गड़बड़ी हो जाती है, प्रोत्साहन यानी सही नहीं लिखा जाता है जल्दबाजी में, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, पाठ्य पुस्तकों का प्रकाशन का काम करेगा, वितरण का काम कर रहा है, बेचने का काम कर रहा है, ये प्रोत्साहन देता है, प्रोत्साहन करता नहीं है। इसके बाद लिखिएगा, बिना लाभ हानि कार्य करना, बिना लाभ हानि कार्य करना, नो लॉस नो प्रॉफिट पे कार्य करना। इसके बाद लिखना लेखकों, चित्रकारों आदि, लेखकों, चित्रकारों, समीक्षकों आदि को अनुबंधित करना, आदि को क्या करना, अनुबंधित करना। इसके बाद में जो मुद्रक हैं, इन मुद्रकों को अनुबंधित करना, मुद्रकों को। अब देखना, याद करने वाला एक भी पॉइंट नहीं है, आप तो स्टेप टू स्टेप चलते चलो। नंबर एक बात, पाठ्य पुस्तकों का वितरण वगैरह है, अनुसंधान को प्रोत्साहित करेगा, मैंने इंपॉर्टेंट लगवा दिया, बिना लाभ हानि काम कर ही रहा है। इसके बाद में फिर आगे चलते हैं तो ये कर रहा है कि मुद्रकों को क्या करना, अनुबंधित करना, यानी जो मुद्रक हैं इनको क्या करना, अनुबंधित करना। इसके बाद में RSTB की आवश्यकता अनुसार सामग्री क्रय करना तथा धन की व्यवस्था करना। पैसा तो चाहिए ना, बिना भारतीय मुद्रा तो काम ही नहीं चलेगा। तथा धन की व्यवस्था करना, तथा धन की क्या करना, तो आपका उत्तर आएगा व्यवस्था करना। इसके बाद में फिर बात आई और क्या काम करता है सर ये, तो लिखिएगा कार्मिकों की नियुक्ति करना, कार्मिकों की नियुक्ति करना। और कार्मिकों के नियुक्ति करने के बाद में और क्या काम करेगा सर ये, कार्मिकों की नियुक्ति कर रही, राज्य सरकार के निर्देश पर कार्य करना। राज्य सरकार समय समय पे जो भी निर्देश देती है, तो लिखना राज्य सरकार के द्वारा प्रदत्त कर्तव्यों का निर्वहन करना। इसके बाद में एक कक्षा नौ के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए गणित ओलंपियाड का आयोजन करवाने का काम भी ये संस्था करती है, बाकी कोई नॉर्मल चीजें। तो याद रख लेना, ये राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल के क्या है, तो आप कहेंगे सर ये कार्य है। नंबर एक, पाठ्य पुस्तकों का प्रकाशन करना, विक्रय करना, वितरण करना, निर्माण मूल्यांकन के लिए प्रोत्साहन देना, अनुसंधान को बिना लाभ हानि काम करना, लेखक हैं, चित्रकार हैं, समीक्षक हैं आदि को अनुबंधित करना, मुद्रकों को अनुबंधित करना, RSTB की आवश्यकता अनुसार सामग्री खरीद करना, धन की व्यवस्था करना, कार्मिकों की नियुक्ति करना और राज्य सरकार के द्वारा प्रदत्त कर्तव्यों का निर्वहन करना। अब मैं एक बार के लिए आपके कमेंट देख लेता हूं, क्या क्या आपके कमेंट आ रहे हैं। बहुत शानदार टीचिंग बता रहे हैं आ, सर, पाठ्य पुस्तक निर्माण कैसे करेगा?
पाठ्यक्रम निर्माण थोड़ी बता रहा है, पाठ्य पुस्तकें तो बनाएगा ना, पाठ्य पुस्तकों का प्रकाशन करना, वितरण करना, ये क्या है? पाठ्य पुस्तकों के निर्माण, मूल्यांकन आदि हेतु अनुसंधान को प्रोत्साहन देना। पूरा पढ़ा करो, ऐसे स्पीड में ही कमेंट कर देते हो, है ना। हाँ जी, बहुत बढ़िया गुरप्रीत, बहुत thank you thank you thank you. देखिएगा, हाँ सर, किताब प्रकाशन का विचार ये भी मन में नहीं लाएंगे, आगामी वैकेंसी तक विचार करेंगे। किताब प्रकाशन का तो फर्स्ट पेपर की टेस्ट सीरीज जो है, मॉडल पेपर जो है, इनका विचार चल रहा है। अगर समय पे क्रियान्वित हो पाता है तो बहुत अच्छी बात है। अब लिखिएगा RSTB के अनुभाग या प्रभाग, यानी यहां पे कौन कौन से अनुभाग काम कर रहे हैं ये अपने को देखना है। मुख्य रूप से यहां पे पांच अनुभाग काम कर रहे हैं। नंबर एक पे सबसे पहला प्रशासनिक व संस्थापन, तो नंबर एक पे लिखिएगा प्रशासनिक व संस्थापन अनुभाग, और इसका जो प्रभावी होता, प्रभारी जो होता है इसका उपसचिव होता है, तो नीचे लिख लेना इसका प्रभारी उपसचिव। उसके बाद नंबर दो पे लिखना लेखा व अंकेक्षण, लेखा व अंकेषण अनुभाग। नंबर दूसरे नंबर पे कौन सा अनुभाग है, तो आप कहेंगे लेखा और अंकेषण अनुभाग है। इसका जो प्रभारी होता है ना, ये होता है लेखाधिकारी। इसका प्रभारी कौन होता है? लेखाधिकारी। लेखाधिकारी में भी वरिष्ठ लेखाधिकारी। इसका जो प्रभारी होता है वो होता है वरिष्ठ लेखाधिकारी। इसके बाद में विपणन व वितरण अनुभाग, तीन नंबर पे लिखना विपणन व वितरण अनुभाग। अब आप कहेंगे सर इसका भी कोई प्रभारी होता है क्या? बिल्कुल होता ही है। इसका जो प्रभारी होता है सहायक सचिव होता है। इस अनुभाग का प्रभारी कौन होता है? जो यहां सहायक सचिव होता है वो इसका क्या होता है? प्रभारी होता है। इसके बाद में तकनीकी व उत्पादन अनुभाग, नंबर चार पे लिखना तकनीकी व उत्पादन अनुभाग। कौन सा अनुभाग है? तकनीकी व उत्पादन अनुभाग, और इसमें प्रभारी लिखना, इसका प्रभारी होगा तकनीकी अधिकारी।
इसके बाद में शैक्षिक व अनुसंधान प्रभाग, शैक्षिक व अनुसंधान प्रभाग, और इसका जो प्रभारी होता है वो शिक्षा अधिकारी होता है, शैक्षिक अधिकारी। इसकी जो वार्षिक बैठक होती है वो तीन तीस जून से पूर्व होती है। तो लिखना वार्षिक बैठक तीस जून से पूर्व है। ये बातें आपको याद रखनी है। RSTB के कितने अनुभाग हैं? पांच हैं। कौन कौन से हैं मैं बताता हूं। नंबर एक पे याद रखना कौन सा अनुभाग है, प्रशासनिक व संस्थापन अनुभाग। इसका प्रभारी कौन होता है जी? इसका उपसचिव होता है। लेखा और अंकेक्षण अनुभाग, इसका प्रभारी कौन होता है? वरिष्ठ लेखा अधिकारी। याद नहीं होंगे तो बार बार रिपीट कीजिएगा। विपणन और वितरण अनुभाग, इसका प्रभारी कौन होता है? सहायक सचिव होता है। बात करें तकनीकी व उत्पादन अनुभाग, इसका प्रभारी तकनीकी अधिकारी होता है। और शैक्षिक व अनुसंधान प्रभाग, इसका प्रभारी शैक्षिक अधिकारी होता है। अगली बात याद रखना काम की है क्या, कि ये जो RSTB काम कर रही है, काम कर रही है सर, बिल्कुल कर रही है, ध्यान देना इसके पांच हैं। कई साथी ये कमेंट बार बार कर रहे हैं, पता नहीं कितने घबराए हुए हैं, याद रख लेना। मेन बात बता दूं, RSCERT के पहले नौ विभाग थे, अब छह। मैंने हालांकि कईयों को जवाब दे दिया, फिर भी कमेंट आई जाता है एक आधा, अब छह है ना। ठीक है, बहुत बढ़िया। अरे लड़ रहे क्यों रहे हो भैया? थर्ड ग्रेड वाले दूर रहने नहीं, सभी के लिए थर्ड ग्रेड के अंदर भी और जो आपका शैक्षिक प्रदर्शन है वहां चीजें काम में आएंगी। जय हिंद भाई, जय हिंद। ठीक है, चलें आगे। अब मैं थोड़ा सा जलपान कर लेता हूं और आप तब तक इनको लिखिएगा। कविता पारी करे गुरुजी, अनुबंधित करना। अनुबंधित का मतलब है कि जो लेखक वगैरह हैं इनसे एग्रीमेंट कर लेना, भैया आप है ना अपने यहाँ पे काम करोगे, अपने किताबों के लिए काम करोगे, आदि आदि जो भी चीजें हैं, ठीक है, वो होता है अनुबंधन करना, है ना। अनुबंधित करना बोले तो मुद्रकों को अनुबंधित करना, उनको लेखकों को अनुबंधित करना, चित्रकारों को अनुबंधित करना, ये काम करता है, ठीक है। बिल्कुल सरवन परमार जी, आपका नमस्कार भी स्वीकार है।
शंकर जी कह रहे हैं कि एस एस यादव की बुक आने के बाद सब छह ही बता रहे हैं। हाँ तो छह हो गए तो छह ही बताएंगे। अब जैसे बाकी बुक पहले आ गई थी तो उस टाइम नौ थे, अब छह हो गए। कल को हो सकता है कि उन्होंने बताया उसमें भी कोई चीजें करेक्शन हो जाएंगी, और हो जाएंगे तो जरूरी थोड़ी ना कि उन्होंने बता दिया वो भगवान ने बता दिया। पहले जो काम करेगा वो तो पहले होगा और बाद में करेगा बाद में होगा। अपडेट चीजें तो बाद में आएंगी ना सामने, है ना, तो वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हो जाता है कई बार। विद्यालय प्रबंधन का पेड कोर्स छोड़ के मैं आपकी क्लास में देख रहा हूं, ये तो आपका प्यार है, स्नेह है, जय हिंद, बनाए रखिएगा इसी प्रकार से, ठीक है। नई चीजें ऐड होती रहेंगी, ठीक है। हाँ जी, चलें आगे अपन चलते हैं। समसा सब करवाएंगे, चिंता मत करो आप। आप तो एक बार सेशन को सेशन को लाइक कर दो और शेयर कर दो फटाफट। संख्या कम अभी तक, कम से कम 500 लाइव चलने चाहिए ना। लाइव संख्या कम आती बाद में तो देख लेते हो आप, लेकिन लाइव में कम आते हो ना, तो फटाफट एक बार शेयर कर दो। आगे देखिएगा, लिखिएगा आरएसटीबी का, आरएसटीबी का संगठनात्मक स्वरूप। और संगठनात्मक स्वरूप में मैं आपको बता दूं जो काम की बात है, याद रखना, एक होती है इसकी शासी परिषद, यानी यूं मान लो शासन करने वाली यही होती है। शासी परिषद में कुल सदस्य आपका उत्तर आएगा जी बारह। बारह में याद रखना नौ सदस्य क्या होंगे पदेन, और तीन सदस्य क्या होंगे मनोनीत। तो आप कहेंगे मनोनीत। ये जो शासी परिषद है मंडल की शीर्ष प्रशासकीय इकाई है, तो लिखना यह RSTB की शीर्ष प्रशासकीय इकाई है। ध्यान देना मेरी बात पर। अब यहां बात कर रहे हैं कि पदेन सदस्य इसमें नौ है, तीन सदस्य मनोनीत हैं। परिषद कौन सी है? शासी है। एक निष्पादन परिषद आएगी और निष्पादन परिषद में नौ मेंबर होंगे। यहां पे टोटल मेंबर कितने हैं? तो आपका उत्तर आएगा कि यहां पे टोटल मेंबर बारह है। आगे बात समझ में, ठीक है। नौ सदस्य कैसे हैं? पदेन है, और तीन सदस्य कैसे हैं? तो आप कहेंगे मनोनीत। चलो ठीक बात है। अब ये नौ सदस्य पदेन जो है इनमें कौन कौन से हैं? नंबर एक पे आप बात कर रहे हैं तो इसके अंदर याद रखना शिक्षा मंत्री, यानी शासी परिषद का मुखिया जो होता है ना, ये कौन होता है? तो आपका उत्तर आएगा शिक्षा मंत्री। तो आप कह सकते हैं शासी परिषद का जो अध्यक्ष होगा ये कौन है? ये शिक्षा मंत्री है। इसके बाद में बात आती है दूसरे नंबर पे, ये होता है शासन सचिव। अब शासन सचिव कौन? तो आप कहेंगे शिक्षा विभाग। और शिक्षा विभाग का जो शासन सचिव है ये इसका क्या होता है? तो आप कहेंगे ये इसका उपाध्यक्ष होता है। ये क्या होता है? इसका उपाध्यक्ष होता है। बाकी और मेंबर होते हैं जैसे प्रमुख शासन सचिव वित्त विभाग। अब ये तो चाहिए चाहिए, बिना वित्त तो काम ही कैसे होगा। प्रमुख शासन सचिव कौन से विभाग का? वित्त विभाग का। इसके बाद में आयुक्त प्रारंभिक शिक्षा का। उसके बाद में लिखना विशिष्ट शासन सचिव शिक्षा प्रारंभिक। इसके बाद में लिखना निदेशक R S C E R T, यानी R S C R T का जो निदेशक है वो, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं तो आप लिखिएगा निदेशक मुद्रण व लेखा विभाग। इसके बाद में लिखना सचिव RSTB। इसके बाद एक और रह गया तो लिख लो निदेशक पंचायती राज विभाग। यानी कुल मिला के नौ लोग होते हैं भाई साहब, इतनी बात याद रखनी। कौन कौन नौ लोग होते हैं? एक शिक्षा मंत्री होता है, ये अगर नहीं याद करोगे तो भी चलेगा। पदेन सदस्यों की संख्या कितनी होती है? नौ होती है, इतना याद रखना है। एक शिक्षा मंत्री होता है जो अध्यक्ष होता है, एक शासन सचिव होता है शिक्षा विभाग का उपाध्यक्ष होता है, एक प्रमुख शासन सचिव वित्त विभाग वाला होता है। इसके बाद चले तो आयुक्त होता है प्रारंभिक शिक्षा का, फिर बात करते हैं तो विशिष्ट शासन सचिव शिक्षा प्रारंभिक का, फिर निदेशक होता है आरएससीईआरटी का, फिर निदेशक मुद्रण और लेखा विभाग का, सचिव होता है RSTB का, निदेशक होता है पंचायत राज विभाग का। ये सारे के सारे इसके पदेन सदस्य हैं। अभी मैंने क्या कहा, तीन सदस्य कैसे होते हैं? तो आप कहेंगे मनोनीत होते हैं, तो लिखिएगा मनोनीत सदस्य कितने? तीन, तो लिखिएगा।
मनोनीत सदस्य कितने होते हैं? तीन। राज्य सरकार द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, मनोनीत किए जाते हैं। अगली बात ध्यान देना कि इनका कार्यकाल कितना होता है, मजे की बात है, तो आप कहेंगे तीन वर्ष ही होता है। कार्यकाल भी कितना वर्ष होता है इनका? तीन वर्ष। मेंबर भी कितने हैं? तीन ही है। अब ये मेंबर होंगे कौन कौन से? नंबर एक पे एक शिक्षाविद होगा, यानी जो शिक्षा के बारे में अच्छी समझ रखता है। एक होगा विद्यालय विद्यालय शिक्षा विशेषज्ञ, यानी विद्यालय की जो शिक्षा है उसका विशेषज्ञ। अब इन सब के अलावा एक पुस्तक प्रकाशन वगैरह की जानकारी रखने वाला भी चाहिए, तो लिख लो। एक होगा पुस्तक प्रकाशन व मुद्रण विशेषज्ञ। भाई साहब इसके बिना तो काम चल ही कैसे सकता है? तो इस प्रकार से तीन विशेषज्ञ लोग हैं, ये मनोनीत किए जाएंगे राज्य सरकार के द्वारा। कौन सी परिषद की बात चल रही है? अपनी शासी परिषद की बात चल रही है। शासी परिषद में टोटल बंदे कितने होते हैं? बारह होते हैं। नौ तो कैसे होते हैं? पदेन, और तीन कैसे होते हैं? मनोनीत होते हैं। आगे बात समझ में? हाँ जी, चलें आगे, बहुत बढ़िया। अब देखिएगा नेक्स्ट अपन बात करते हैं, तो अपन बात करेंगे कि ये जो शासी परिषद है तीन सदस्य और भी साथ में ले सकती है, ये कोई खास बात है नहीं। इसके बाद लिखिएगा नेक्स्ट, निष्पादन परिषद। निष्पादन परिषद, इसमें लिखना RSTB की मुख्य कार्यकारिणी इकाई, यानी वो तो केवल अपन गए कि भाषण देने का, प्रशासन करने का काम करेगी, शासी परिषद तो शासन करने का काम करेगी, कार्यों का निष्पादन कौन करेगा? निष्पादन ये करेगा। तो मुख्य कार्यकारिणी इकाई है, प्रश्न बनेगा ये RSTB के कार्यों का के कार्यों का क्रियान्वयन क्रियान्वयन करने वाली इकाई, यानी कामों का क्रियान्वयन ये करेगी। अब इस समिति में बात आती है सदस्य कितने हैं। याद रखना इसमें सदस्य नौ हैं और नौ के नौ पूरे के पूरे कैसे हैं? पदेन है। सदस्य कितने? नौ, और नौ के नौ सारे के सारे कैसे हैं भाई साहब? पदेन है। नंबर एक पे शासन सचिव स्कूल शिक्षा। नंबर एक पे किसकी बात आती है तो आप लिखना शासन सचिव, आगे लिख लेना शिक्षा विभाग। और ये जो बंदा होता है ये क्या होता है? सभापति होता है। ये ही क्या होता है तो आप कहेंगे चेयरमैन होता है। ध्यान देना मेरी बात, शासी परिषद का मुखिया कौन होता है? शासी परिषद का मुखिया होता है शिक्षा मंत्री, लेकिन निष्पादन का मुखिया होता है शासन सचिव शिक्षा विभाग का। आप इसे सभापति भी कह सकते हैं, आप इसे चेयरमैन भी कह सकते हैं। इसके बाद में और कौन होता है? पंचायती राज का आयुक्त होता है। तो नेक्स्ट लिखिएगा आयुक्त या निदेशक बालनो पंचायती राज, ये इसका पदेन सदस्य होता है। इसके बाद में नेक्स्ट लिखिएगा आयुक्त प्रारंभिक शिक्षा, चार नंबर पे निदेशक R S C E R T, यानी R S C R T का निदेशक। उसके बाद में पांच नंबर पे लिखिएगा निदेशक साक्षरता एवं सतत शिक्षा विभाग। छह नंबर पे लिखिएगा उप सचिव, याद करने भी तो महाभारत है, उप सचिव वित्त विभाग। उसके बाद में लिखिएगा सात नंबर उप सचिव शिक्षा विभाग, शिक्षा विभाग आयोजन लिख लेना बीच में, आयोजना, और ये वे वाला होगा। इसके बाद में निदेशक स्टेशनरी व मुद्रण। और लास्ट नौ नंबर लिख लेना, सचिव RSTB, यानी RSTB का जो सचिव है वो होता है इसके अंदर, ठीक है। आपका फैन हो गए हैं सर जी, पेड कोर्स छोड़ दिया है आपकी टीचिंग के आगे, अब हम आपकी टीचिंग पर ही डिपेंड है, कोई दिक्कत नहीं, आप भरोसा बना के पढ़ रहे हैं। वही बात रात के 11 बजे रहे फिर भी आप लाइव देख पा रहे हैं, इससे बड़ी बात मेरे लिए कोई नहीं हो सकती कि आप लोग, और विशेष बात यह है कि ये कोई कांस्टेबल का बेच नहीं है, ये कोई बीएसटीसी का बेच नहीं है। विशेष बात तो ये है कि ये स्कूल व्याख्याता की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों का बेच है, और आप लोगों को यहां आते आते इतने आप मैच्योर हो जाते हैं कि आप आराम से गुणवत्ता में फर्क करना सुनिश्चित कर देते हैं। मैं चाहता तो बीएसटीसी वाले बैच की, कांस्टेबल की एक भी क्लास अपने वाले इस चैनल पे नहीं है, डाली नहीं। कांस्टेबल के विद्यार्थियों को चुटकुले, कहानियां, ये सारी चीजें चाहिए। और first grade आते आते ये एक ऐसा मोड़ आ जाता है कि यहां पे टू द पॉइंट क्लासें चाहिए, यहां पे टू द पॉइंट क्लासें चाहिए, क्योंकि कहानियां सुन सुन के हम लोग थक चुके होते हैं, हमें सिलेक्शन चाहिए होता है इस टाइम, हमें मनोरंजन नहीं चाहिए होता है, ठीक है। और इसलिए मुझे बड़ी खुशी है कि रात का मतलब 11 बज रहे हैं, मध्य रात्रि हो रही है, और मध्य रात्रि को आप लोग पढ़ने के लिए, सिलेक्शन के लिए इतने डेडिकेशन के साथ हमारे साथ जुड़े हुए हैं। वास्तव में मजा ही इसका कुछ और है। तो ये बातें तो है ही हैं, तो ये अपन ने देख ही लिया, लिख ही लिया आपने, ये चीजें होती हैं, तो ये लिख लिया। एक आधी बात और लिख लेंगे अपन। तो आप सभी का सर जी छह नंबर वाले को इंग्लिश में क्या बोलेंगे जी, मतलब मैं समझा नहीं, उप सचिव वित्त विभाग वे का है, क्या बोलेंगे बस। हाँ जी चलें आगे, चलते हैं, पता नहीं इंग्लिश में क्या बोलेंगे, आगे लिख लेना। सभापति की नियुक्ति, सभापति या चेयरमैन की नियुक्ति राज्य सरकार द्वारा की जाती है। इसके बाद लिखना, यह RSTB का मुख्य निष्पादन अधिकारी होता है, प्राधिकारी लिख दो, होता है। इसके बाद लिख लेना, सचिव शासी परिषद की अनुशंसा पर अनुशंसा पर राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है। दैनिक कार्यों का मुख्य अधिकारी यही होता है ना, यानी जो रोज रोज के काम होते हैं ना उनका मुख्य अधिकारी यही होता है। मुख्य आहरण व सह वितरण अधिकारी यही होता है। इसकी सहायता के लिए उपसचिव होता है, सहायता हेतु उपसचिव भी होता है। ठीक है, तो ये बातें हैं आज के लिए, इतना काफी है, बाकी अपन और बातें करेंगे। शासन सचिव स्कूल शिक्षा उपाध्यक्ष होता है सर निष्पादक परिषद में। हाँ तो कहाँ दिक्कत आ रही है, अपन ने क्या लिखा है, शासन सचिव शिक्षा विभाग चेयरमैन होता है ना, उपाध्यक्ष कहाँ पे होता है, चेयरमैन होता है। तो चलो फिर भी मैं चेक कर लेता हूँ एक बार के लिए, क्योंकि हो सकता है गलती हो जाए, मेरे से भी हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। देखिएगा आप जो बता रहे हो ना वो होता है आपके कौन सी समिति का, शासी परिषद का उपाध्यक्ष होता है ना। आप जो बता रहे हो ना उमेश जी धत्तरवाल शासन सचिव स्कूल शिक्षा उपाध्यक्ष होता है सर। नहीं, ये उपाध्यक्ष कहाँ होता है, ये शासी परिषद में होता है ना, यहाँ पे नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पे तो ये अध्यक्ष के रूप में ही काम है करता है। जो वहां पर क्या होता है उपाध्यक्ष होता है, वो यहाँ पर क्या काम करता है, वो अध्यक्ष के रूप में काम है करता है। ठीक है ना, तो थोड़ा सा तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी कल मिलते हैं नए टॉपिक के साथ में। और अगर इसकी पीडीएफ आपको चाहिए है ना, अगर आप किसको क्या चाहिए, इसकी जो पीडीएफ है ये अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप क्या करें, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम, हालांकि डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, लेकिन फिर भी आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लें। आप सर्च करेंगे GK by newari sir तो अपना टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, GK by newari sir, इस नाम से आप सर्च करेंगे टेलीग्राम में तो अपना टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, वहां आप ज्वाइन कर लें इसको। और वहां ज्वाइन करने के बाद में सभी प्रकार की जो सूचनाएं छोटी मोटी वो आपको प्रेषित कर दी जाएंगी। अब मैं एक बार देख लेता हूं, राजस्थान के अंदर शिक्षा के बढ़ते कदम से प्रश्न संभावित हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। और राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कदम का आज ही एक पोस्टर आया था, वो मैं आपको कल करवा देता हूँ। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी मिलते हैं जल्दी। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, आपकी जो भी सकारात्मक प्रतिक्रियाएं ये हमें ऊर्जा देती हैं। मिलते हैं जल्दी, जय हिंद, जय भारत।